हेलो एवरीवन, मैं Saurabh Dilliwar आप सबका स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल पर, जहां हम लोग भारत का इतिहास पढ़ रहे हैं, ठीक है। और भारत के इतिहास में अभी क्या पढ़ रहे हैं, आधुनिक भारत का इतिहास पढ़ रहे हैं। कल हमने मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम देखा है, ठीक है, देखा नहीं मतलब वहां पर टॉपिक स्टार्ट किए थे। तब मैं बोला हूं आप लोगों को क्या कि मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम आप संविधान वाले पोर्शन से कवर करना, जो इतिहास की दृष्टि से जो पॉइंट महत्वपूर्ण है वह मैं बता चुका हूं क्या कि इस अधिनियम के द्वारा क्या मिला है, मुसलमानों को मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचक मंडल का प्रावधान किया गया है। वो क्या है अपन कल डिस्कस कर चुके हैं। अब देखते हैं अपना अगला टॉपिक दिल्ली दरबार 1911। देखने वाले हैं अगले टॉपिक दिल्ली दरबार 1911 के बारे में। जब मैं कांग्रेस की स्थापना के बारे में कारण पढ़ा रहा था तब वहां पर मैंने तीनों दिल्ली दरबार के बारे में उल्लेख किया। तीनों दिल्ली दरबार वहां पर ऑलरेडी बता चुका हूं मैं, लेकिन फिर भी ये वाला जो थर्ड दिल्ली दरबार है वो बहुत ही महत्वपूर्ण है, वो बहुत ही महत्वपूर्ण है जो 1911 में आयोजित किया गया है, ठीक है। वहां पर जब मैं लिखवा हूं कब आयोजित किया गया है, किसने आयोजित किया, मतलब उसमें भारत के गवर्नर जनरल या फिर वायसराय कौन है, साथ ही साथ किनके स्वागत के लिए दिल्ली दरबार आयोजित किया जा रहा है, वो पॉइंट भी यहां पर कवर किए हैं वहां पर, ठीक है। देखते हैं दिल्ली दरबार 1911 के बारे में। इस समय भारत के वायसराय कौन है, लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय। कौन है, लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय इस समय भारत के वायसराय हैं। और उन्होंने और उन्होंने ब्रिटेन के महाराज जॉर्ज पंचम एवं महारानी मैरी, ब्रिटेन के महाराज जॉर्ज पंचम एवं महारानी मैरी के स्वागत के लिए दिल्ली दरबार आयोजित किया था, ठीक है। लेकिन ये बड़ा दिल्ली दरबार बहुत ही फेमस है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, बहुत ही फेमस है, क्योंकि एकमात्र ऐसा दिल्ली दरबार है जिसमें ब्रिटेन के महाराज स्वयं उपस्थित हुए हैं। ब्रिटेन के महाराज स्वयं उपस्थित हुए हैं, यह ऐसा एकमात्र दिल्ली दरबार है, ठीक है। कौन कौन आया है यहाँ पर, जॉर्ज पंचम एवं महारानी मैरी आई है, ठीक है। और इनके ओर से घोषणा की गई है और उस घोषणा को पढ़कर कौन सुनाएगा, ये लॉर्ड हार्डिंग जो भारत का वायसराय है वह उस घोषणा को पढ़कर सुनाएगा। बहुत ही महत्वपूर्ण घोषणा है, बहुत ही महत्वपूर्ण घोषणा है। पहला घोषणा क्या है, बंगाल का विभाजन रद्द किया गया है, ठीक है। बंगाल का विभाजन रद्द किया गया है, लेकिन कुछ मॉडिफिकेशन है। पुराना जो बंगाल का नक्शा है उसमें कुछ मॉडिफिकेशन किया गया है, ठीक है। देखते हैं क्या, पहला पॉइंट क्या है, बंगाल विभाजन रद्द किया गया है, ठीक है। बंगाल को एक अलग प्रांत बनाएंगे, बंगाल को एक अलग प्रांत बनाएंगे, बिहार एवं उड़ीसा को अलग प्रांत बनाएंगे और असम एवं सिलहट वाले एरिया को मिलाकर चीफ कमिश्नरी प्रांत बनाया जाएगा। फिर से बोल रहा हूं मैं, बंगाल जो पूरा बंगाल है जिसको अलग अलग दो पार्ट में बांटा गया था, तो पूरा जो वर्तमान जो बंगाल है उसे फिर से मर्ज कर देंगे, बंगाल को एक अलग प्रांत, बिहार एवं उड़ीसा को अलग प्रांत, साथ ही साथ असम को, असम को चीफ कमिश्नरी प्रांत घोषित किया गया है इस दिल्ली दरबार में ये घोषणा की गई है कि जो बंगाल विभाजन हुआ है 1905 में लॉर्ड कर्जन के द्वारा वह रद्द किया जाता है। ये घोषणा लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय ने पढ़कर सुनाया है। ये घोषणा लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय ने पढ़कर सुना है। साथ ही साथ एक दूसरी महत्वपूर्ण घोषणा और है, एक महत्वपूर्ण घोषणा और है क्या कि भारत की राजधानी, भारत की राजधानी अब कलकत्ता की जगह दिल्ली को बनाई जाएगी। यह घोषणा किसने कर दी है? लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय ने कर दी कि अब भारत की राजधानी कलकत्ता से दिल्ली होने वाली है। घोषणा कब हुई है? 1911 में। घोषणा कब हुई थी? 1911 में। और 1 अप्रैल 1912 को, 1 अप्रैल 1912 को यह राजधानी प्रभावी हो गई। मतलब 1 अप्रैल 1912 को अब दिल्ली भारत की राजधानी बन चुका है। ठीक है, 1 अप्रैल 1912 को अंग्रेजों के द्वारा, मतलब लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय के द्वारा अब दिल्ली, दिल्ली को राजधानी बना दिया गया। भारत की राजधानी क्या बन गई अब? दिल्ली बन गई। उससे पहले क्या थी? कलकत्ता थी। उससे पहले कलकत्ता भारत की राजधानी थी। क्लियर है? ये था दिल्ली दरबार 1911 के बारे में। ये था दिल्ली दरबार 1911 के बारे में। ध्यान देना, ये जो भाई साहब हैं, कौन है? लॉर्ड हार्डिंग दी। इन्होंने दिल्ली दरबार का आयोजन किया है। साथ ही साथ इस समय कौन आ गया है? जॉर्ज पंचम एवं महारानी मैरी भी आई है। मतलब क्या है? पैसे का दुरुपयोग हुआ है उनके स्वागत के लिए, पैसे का दुरुपयोग हुआ है उनके स्वागत के लिए, पैसा पानी की तरह बहाया गया है। जो जो यह बात है भारतीयों को पसंद नहीं आई है, यह बात भारतीयों को बिल्कुल भी पसंद नहीं आई है। परिणाम स्वरूप क्या होगा? दिल्ली कॉन्स्पिरेसी हो क्या होगा? दिल्ली कॉन्स्पिरेसी आप बोलना चाहिए, दिल्ली षड्यंत्र केस होने वाला है। ठीक है, अब क्या है इसके बारे में देखते हैं अपन। ठीक है, हमने पढ़ा है क्या कि लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय के द्वारा दिल्ली दरबार का आयोजन किया गया था 1911 में। कौन, कौन आया है वहां पर? जॉर्ज पंचम आए हैं, महारानी मैरी आई है और उनके स्वागत में पैसा पानी की तरह बहाया गया है। जनता कैसी भारत की? गरीब है, उनके पास जो रोटी कपड़ा मकान है वो भी उनको मूलभूत सुविधाएं उनको नहीं मिल पा रही है। और ऐसे समय में इस लॉर्ड हार्डिंग के द्वारा पैसे का दुरुपयोग किया गया है, इनके स्वागत के लिए बेवजह पैसा खर्चा किया गया है। भारतीयों की मूलभूत सुविधाओं पर कोई भी ध्यान नहीं है भारत के वायसराय का। तब जो जनता है उनसे त्रस्त है और उन जनता में, ठीक है, उस जनता में कुछ वर्ग कुछ वर्ग ऐसे हैं जो क्रांतिकारी विचारधारा से ताल्लुक रखते हैं और इसी कारण कुछ कठोर कदम उठाने वाले हैं इस लॉर्ड हार्डिंग के अगेंस्ट। ठीक है, जो कदम उठाएंगे उसी को हम लोग क्या बोले हैं? दिल्ली षड्यंत्र केस बोले हैं। क्या बोले हैं? दिल्ली षड्यंत्र केस बोले हैं। ठीक है, अब राजधानी क्या हो गई है? दिल्ली। राजधानी क्या हो गई है? दिल्ली। तब उस समय, तब उस समय क्या हो रहा है, एक बार viceroy Lord Hardinge, viceroy Lord Hardinge अपने परिवार के साथ दिल्ली में प्रवेश कर रहे हैं। कौन? वायसराय लॉर्ड हार्डिंग अपने परिवार के साथ दिल्ली में प्रवेश कर रहे थे। तभी उन पर, तभी उन <coughs> तभी उन पर एक समारोह में पार्टिसिपेट करने के दौरान, ठीक है, एक समारोह में पार्टिसिपेट करने जा रहे हैं, तब चांदनी चौक नामक स्थान पर, चांदनी चौक नामक स्थान पर उनके जुलूस में बम फेंका गया है। ठीक है, वायसराय कौन है? लॉर्ड हार्डिंग है। साथ में कौन? उनका परिवार भी है, उनका परिवार भी जा रहा है दिल्ली में एक समारोह में पार्टिसिपेट करने के लिए। तब उनके जुलूस पर बम फेंका गया है। बम फेंका गया, किसने फेंका है? रास बिहारी बोस जी ने फेंका है। किसने फेंका है? रास बिहारी बोस जी ने फेंका है। ध्यान देना, रास बिहारी घोष जी और रास बिहारी बोस जी दोनों अलग व्यक्ति हैं। हमने पढ़ा ना सूरत अधिवेशन के बारे में, वहां पर कौन थे? रास बिहारी घोष जी थे। कौन थे? रास बिहारी घोष जी। जबकि यहां कौन है? रास बिहारी बोस जी। इन्होंने लॉर्ड हार्डिंग के, लॉर्ड हार्डिंग पर बम फेंकने का प्रयास किया है, लेकिन थोड़ा दूर जो बम है उन पर डायरेक्ट नहीं गिरा, थोड़ा दूर गिरा, जिसमें लॉर्ड हार्डिंग को मामूली चोट आई है, मामूली चोट आई है। ध्यान देना, <coughs> सॉरी, भारत के वायसराय हैं और इन पर बम फेंका गया है। मतलब क्या है, इन पर जो है, इन पर कार्यवाही होना तय है। रास बिहारी बोस जी पर कार्यवाही होना तय है। तब उनके सहयोगी, ये तो भाग गए, रास बिहारी बोस जी भाग गए हैं, लेकिन उनके सहयोगियों को भागने का अवसर नहीं मिला है। सहयोगी कौन है? अमीर चंद्र जी, अवध बिहारी लाल जी, बसंत विश्वास जी एवं भाई बाल मुकुंद। इन्हें भागने का अवसर नहीं मिला है और ये अंग्रेजों की चंगुल में फंस गए हैं। कौन कौन है? अमीर चंद्र जी, अवध बिहारी लाल जी, बसंत विश्वास एवं भाई बाल मुकुंद जी। ये बच नहीं पाए हैं। बाद में इन सबको, इन चारों को गिरफ्तार कर फांसी की सजा दी जाएगी, फांसी की सजा दी जाएगी। इसी घटना को हम लोग क्या बोलते हैं? दिल्ली षड्यंत्र केस बोलते हैं, जहां पर रास बिहारी बोस जी ने लॉर्ड हार्डिंग पर बम फेंक कर उनकी हत्या करने का प्रयास किया था, लेकिन वो असफल रहे, वो असफल रहे हैं। मरे नहीं है कौन? लॉर्ड हार्डिंग नहीं मरे, ठीक है, क्योंकि बम उनसे दूर गिरा है। लेकिन हत्या के प्रयास के आरोप में अमीर चंद्र जी, अवध बिहारी लाल जी, बसंत विश्वास एवं भाई बाल मुकुंद जी को फांसी की सजा सुनाई गई है, क्योंकि ये रास बिहारी बोस जी क्या थे? सहयोगी थे। किनके सहयोगी थे? रास बिहारी बोस जी के सहयोगी थे। खत्म होता है कि आपका दिल्ली षड्यंत्र केस। अब देखते हैं प्रथम विश्व युद्ध के बारे में, ठीक है, देखते हैं अपन प्रथम विश्व युद्ध, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बारे में। देखते हैं प्रथम विश्व युद्ध के बारे में जो 1914 से 1918 तक चला है। ध्यान देना, यह युद्ध यूरोप में स्टार्ट हुआ है, लेकिन बहुत बड़ी संख्या में, बहुत बड़ी संख्या में अलग-अलग विभिन्न देशों ने इस युद्ध में पार्टिसिपेट किया है। ध्यान देना, स्टार्ट कब हुआ था यूरोप में, जबकि यह अन्य महाद्वीपों तक भी, अन्य महाद्वीपों तक भी फैल चुका है। इस युद्ध में अनेक देशों ने पार्टिसिपेट किया है, बहुत बड़े भूभाग पर युद्ध लड़ा गया है और साथ ही साथ असंख्य सैनिकों ने, असंख्य सैनिकों ने इस युद्ध में बलिदानी दी है। बहुत अधिक मात्रा में जन धन का नुकसान संपूर्ण विश्व को हुआ है। इसी कारण इस युद्ध को हम लोग क्या बोले हैं? प्रथम विश्व युद्ध बोले। क्या बोले हैं? प्रथम विश्व युद्ध बोले हैं, जो 1914 से लेकर 1918 तक चला है। अब देखते हैं युद्ध स्टार्ट कैसे हुआ है, ठीक है। ये हमारे सिलेबस में नहीं है, लेकिन इस प्रथम विश्व युद्ध से जुड़ा हुआ कुछ पार्ट है जो आपके सिलेबस से महत्वपूर्ण है। इसीलिए सिर्फ हल्की सी छोटी सी कहानी सुन लीजिए कि स्टार्ट कैसे हुआ था युद्ध। ध्यान देना, एक देश है यूरोप में, कौन सा? ऑस्ट्रिया। देश का नाम क्या है? ऑस्ट्रिया। ये पढ़ चुके अपन, ठीक है। अब ऑस्ट्रिया के राजकुमार की हत्या, इस समय ऑस्ट्रिया के राजकुमार की हत्या कर दी गई है और आरोप किस पर है? इस सर्बिया पर। आरोप किस पर है? इस सर्बिया देश पर आरोप है कि इन्होंने ऑस्ट्रिया के राजकुमार की हत्या की है। इसी कारण ऑस्ट्रिया ने सर्बिया पर आक्रमण कर दिया है। ऑस्ट्रिया ने सर्बिया पर आक्रमण कर दिया है क्योंकि ऑस्ट्रिया के राजकुमार की हत्या कर दी गई थी और आरोप किस पर है? इन सर्बिया वालों पर आरोप है, इसीलिए ऑस्ट्रिया ने इन पर आक्रमण किया है। अब जब आक्रमण किया है तो कुछ देश, कुछ देश इनके साथ आ गए हैं और कुछ देश इनके पक्ष में आ गए हैं। मतलब क्या है, दो लोगों की बड़ाई अब एक गैंग वार का रूप ले चुकी है। बिल्कुल वैसे ही समझिए, ठीक है। ये देश है, ये देश है, अब इनके सपोर्ट के लिए कुछ देश आ गए हैं और इनके सपोर्ट के लिए भी कुछ देश आ गए हैं। देखते हैं ऑस्ट्रिया को इस युद्ध में सपोर्ट कर रहा है कौन? जर्मनी है, हंगरी है, इटली है, ये सब देश ऑस्ट्रिया को सपोर्ट कर रहे हैं। वहीं दूसरी ओर इंग्लैंड, जापान, रूस, फ्रांस और अमेरिका सर्बिया को सपोर्ट कर रहे हैं, ठीक है। ये सब जो अमीर देश है वो सपोर्ट कर रहे हैं इसको, सर्बिया को सपोर्ट कर रहे हैं। और जो युद्ध, जो युद्ध यूरोप में ऑस्ट्रिया एवं सर्बिया से चालू हुआ था वह अब विभिन्न क्षेत्रों पर इन सभी कंट्रीज के मध्य लड़ा जा रहा है, जिससे भीषण रक्तपात हुआ, भीषण रक्तपात हुआ है, जन धन की हानि हुई है। जब युद्ध होगा तब उसमें इन सब के समूह को, इन सब को समूह को हम लोग क्या बोले हैं? धुरी राष्ट्र बोले हैं। क्या बोले हैं? धुरी राष्ट्र। जबकि इंग्लैंड, जापान, रूस, फ्रांस, अमेरिका, इन सब देशों के समूह को बोला गया है क्या? मित्र राष्ट्र। क्या बोला गया था? मित्र राष्ट्र कहा गया था। और युद्ध में अंततः मित्र राष्ट्र की विजय हुई, धुरी राष्ट्र पराजित हुए हैं। धुरी राष्ट्र पराजित हुए हैं। जर्मनी के एक विशाल साम्राज्य का अंत हो गया। इस युद्ध में जर्मनी के विशाल साम्राज्य का अंत हो गया है, मित्र राष्ट्र विजय हुए हैं। ध्यान देना, इस युद्ध के पश्चात ही, इस युद्ध के पश्चात ही अमेरिका एक महाशक्ति बनकर उभरा है। अमेरिका एक महाशक्ति बनकर उभरा है। अब आते हैं आपके सिलेबस पर, ठीक है। इस सिलेबस में मतलब जो हमारा सिलेबस डिजाइन किया गया प्री का और मेंस का, उससे प्रथम विश्व युद्ध के बारे में क्वेश्चन पूछ क्या सकता है, ठीक है। पहला क्वेश्चन ये पूछेगा कि प्रथम विश्व युद्ध के समय, प्रथम विश्व युद्ध के समय भारत में वायसराय कौन था? लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय। लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय क्या है इस समय भारत के वायसराय कौन है? लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय। ध्यान देना, अब इसी समय इसी समय क्या हो रहा है, कांग्रेस का अधिवेशन होता है, साल में एक बार कांग्रेस का अधिवेशन होता है। तब प्रथम विश्व युद्ध के समय कांग्रेस का अधिवेशन कब हुआ है? दिसंबर में हुआ है। कब हुआ है? दिसंबर में हुआ है। कहां हुआ है? मद्रास में। मद्रास में कांग्रेस का अधिवेशन हुआ है, जिसकी अध्यक्षता किसने की है? भूपेंद्र नाथ बसु ने। भूपेंद्र नाथ बसु जी ने प्रथम विश्व युद्ध के दौरान जो कांग्रेस का अधिवेशन हुआ है उसकी अध्यक्षता की है। साथ ही इस अधिवेशन में इस अधिवेशन में ब्रिटेन की सहायता करने का प्रस्ताव पारित किया गया। जिस जो अधिवेशन भूपेंद्र नाथ बसु जी की अध्यक्षता में हुआ मद्रास में, उस अधिवेशन में एक प्रस्ताव पारित किया गया क्या कि इस युद्ध में जो भारतीय हैं वो अंग्रेजों को सपोर्ट करेंगे, क्योंकि लग रहा है क्या कि अगर वे अंग्रेजों को सपोर्ट करते हैं तो अंग्रेज कुछ ना कुछ उनकी भलाई के लिए कार्य करेंगे। और इसी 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 उम्मीद इसी उम्मीद से भारतीयों ने एक प्रस्ताव पारित किया है क्या कि इस युद्ध में हम सपोर्ट करेंगे, इनका अंग्रेजों का सपोर्ट करेंगे। हालांकि उन्हें कुछ भी लाभ नहीं मिला, उन्हें कुछ भी लाभ नहीं मिला, लेकिन यह महत्वपूर्ण है क्या कि प्रथम विश्व युद्ध के दौरान कांग्रेस का सम्मेलन कहां हुआ था? मद्रास में। अध्यक्ष कौन थे उसके? भूपेंद्र नाथ बसु जी थे। कौन थे? भूपेंद्र नाथ बसु जी इसके अध्यक्ष थे। अब एक चीज और महत्वपूर्ण है, ठीक है, जब प्रथम वर्ल्ड वॉर हुआ है उस समय गांधी जी कहां गए हैं? ब्रिटेन गए। कहां गए हैं? ब्रिटेन गए हैं और वहां पर उन्होंने घायल सैनिकों का उपचार किया है। घायल सैनिकों का उपचार भी किया है। ब्रिटेन के जो सैनिक हैं जो घायल हो गए हैं उनका उपचार कर रहे हैं, उसमें सहयोग कर रहे हैं कौन? गांधी जी उनका सहयोग कर रहे हैं। और इससे खुश होकर, इससे प्रसन्न होकर अंग्रेजों ने उन्हें केसर हिंद की उपाधि दी है। केसर ए हिंद की उपाधि गांधी जी को प्रथम विश्व युद्ध के दौरान ही मिली थी। ठीक है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, बहुत ही महत्वपूर्ण है यह पॉइंट कि गांधी जी को प्रथम विश्व युद्ध के दौरान ही केसर हिंद की उपाधि मिलेगी। और बाद में एक समय के पश्चात देखेंगे कि गांधी जी इस केसर हिंद की उपाधि का त्याग भी करेंगे। ठीक है, तो उपाधि मिली कब है और त्याग कब किया है, इन दोनों से क्वेश्चन पूछ सकता है प्री में। याद रखना, प्रथम विश्व युद्ध के दौरान उनकी सेवा के लिए अंग्रेजों ने उन्हें केसर हिंद की उपाधि दी थी फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के दौरान। ठीक है, एक और महत्वपूर्ण पॉइंट है इस प्रथम विश्व युद्ध से जुड़ा जुड़ा हुआ। ठीक है, भारत ने पहली बार, भारत ने पहली बार किसी ने विद्रोह करके खुद को इंडिपेंडेंट घोषित किया है और एक स्वतंत्र सरकार की स्थापना की है। भारत ने पहली बार किसी ने खुद को आजाद घोषित करके एक स्वतंत्र सरकार की स्थापना की। कौन सा एरिया है? अफगानिस्तान का एरिया है। कौन सा? काबुल वाला। काबुल वाला एरिया है अफगानिस्तान में, जहां पर महेंद्र प्रताप सिंह के द्वारा, महेंद्र प्रताप सिंह के द्वारा एक अस्थायी स्वतंत्र सरकार का गठन किया गया था। महेंद्र प्रताप सिंह जी कहां है? काबुल में, अफगानिस्तान में। वहां पर उनके द्वारा एक अस्थायी परंतु स्वतंत्र सरकार का गठन किया गया है, जहाँ पर उन्होंने, जहाँ पर महेंद्र प्रताप सिंह जी ने स्वयं को क्या बनाया है, राष्ट्रपति घोषित किया है, जबकि अपने सहयोगी अपने सहयोगी बरकतुल्ला जी को, बरकतुल्ला जी को प्रधानमंत्री घोषित किया है। ठीक है, खुद क्या बने हैं, राष्ट्रपति बने हैं, जबकि अपने सहयोगी बरकतुल्ला जी को प्रधानमंत्री बनाया है। ध्यान देना, जो सरकार की स्थापना महेंद्र प्रताप सिंह जी की है, उसे मान्यता भी मिली है, उसे मान्यता भी मिली है। रूस एवं जर्मनी ने इस सरकार को मान्यता दी थी कि हाँ आप अलग देश हो, ऐसा मान्यता <coughs> रूस एवं जर्मनी ने दे भी थी। ठीक है, किसने की थी? महेंद्र प्रताप सिंह ने। इन्होंने पहली बार भारत में एक स्वतंत्र अस्थायी सरकार का गठन किया था। ये क्वेश्चन भी महत्वपूर्ण है। किसने किया था? महेंद्र प्रताप सिंह ने। बात कब की है? 1915 की बात कब की है? 1915 की बात है। इन्होंने सबसे पहले एक स्वतंत्र अस्थायी सरकार का गठन किया था। कहां पर? काबुल वाले एरिया पर। साथ ही साथ इसे रूस एवं जर्मनी ने मान्यता भी दी थी। क्लियर है ये? अब देखते हैं, ठीक है, अभी जो देख रहे थे अपन सिर्फ कांग्रेस के बारे में, सिर्फ कांग्रेस के बारे में देख रहे थे। मैं बताया हूं क्या स्टार्टिंग करते समय कांग्रेस की अभी जो आजादी की लड़ाई होगी दो भाग में बटी हुई है। पहला क्या है? कांग्रेस के रूप, ठीक है, कांग्रेस के नेतृत्व में एक जो दल है वो कांग्रेस के लीडरशिप में आजादी की लड़ाई लड़ेगा, लेकिन जो कुछ लोग हैं, कुछ लोग हैं इनसे सहमत नहीं है, वो इंडिपेंडेंटली हिंसा के माध्यम से, हिंसा के माध्यम से मतलब लड़कर अंग्रेजों को भारत से भगाना चाह रहे हैं और भारत में भारत के निवासियों की सरकार स्थापित करना चाह रहे हैं। उनको हम लोग क्या बोले हैं? क्रांतिकारी बोले। क्या बोले हैं? क्रांतिकारी। अब पढ़ने वाले हम क्रांतिकारी आंदोलनों के प्रथम चरण के बारे में, ठीक है। डालिए हेडिंग क्रांतिकारी आंदोलनों का प्रथम चरण, डालिए हेडिंग क्रांतिकारी आंदोलनों का प्रथम चरण। देखते हैं महाराष्ट्र में, ठीक है, क्रांतिकारी आंदोलनों का प्रथम चरण पढ़े हैं। देखते हैं इस फेज में, फर्स्ट फेज में कहां कहां का, कहां कहां पर क्रांतिकारियों द्वारा संघर्ष किए गए हैं भारत की आजादी के लिए, ठीक है। सबसे पहले अपन पढ़े हैं महाराष्ट्र के बारे में, ठीक है, कि वहां पर कौन कौन से क्रांतिकारी समूह गठन को गठन हुआ है और उन्होंने कौन कौन से संघर्ष अंग्रेजों के अगेंस्ट में किए हैं, देखते हैं अपन, ठीक है। पहला क्या है? महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र में क्रांतिकारी आंदोलन, ठीक है। सबसे पहले नाम आता है इसका व्यायाम मंडल। किसका नाम आता है? व्यायाम मंडल नाम के क्रांतिकारी समूह का जिक्र आता है, जिनकी, जिसकी स्थापना कब हुई थी? 1897 में। जिसकी स्थापना हुई थी 1897 में, अठारह सौ संतानवे में, ठीक है। फिर से बता रहा हूं मैं कि जो भारत की आजादी का संघर्ष है, भारत की आजादी का संघर्ष है वो परस्पर दो समूहों के द्वारा लड़ा जा रहा है। भारत की आजादी का जो संघर्ष है बोलना चाहिए दो फेज में बटा हुआ है। जहां पहले फेज में, जहां पर पहले फेज में कांग्रेस के द्वारा, कांग्रेस के द्वारा वैधानिक तरीके से, वैधानिक तरीके से एक समूह बनाकर, ठीक है, अपनी आजादी के, भारत की आजादी के लिए संघर्ष किया जा रहा है। वहीं वहीं क्रांतिकारी जो है हिंसा के माध्यम से अंग्रेजों को भारत से भगाना चाह रहे हैं। दोनों का एम सेम है, दोनों का एम सेम क्या है, भारत को आजाद करना, लेकिन रास्ते बिल्कुल अलग है, रास्ते बिल्कुल अलग है कांग्रेस के और क्रांतिकारियों के। जो क्रांतिकारी हैं वो हिंसा के माध्यम से अंग्रेजों को डराना चाह रहे हैं, धमकाना चाह रहे हैं और उन्हें धमकाकर भारत से भगाने की इच्छा रखते हैं। ठीक है, युवा वर्ग है जिनमें गर्म खून है, जोश है, उनका मानना क्या है कि बिना हिंसा के, ठीक है, या बिना डराए धमकाए अंग्रेजों को भारत से भगाया नहीं जा सकता। इसी कारण इन युवा युवाओं ने क्या लिया है, हिंसा का सहारा लिया है भारत की आजादी के लिए। देखते हैं पहले क्रांतिकारी समूह व्यायाम मंडल के बारे में, जिसकी स्थापना कब हुई थी, 1897 में, अठारह में। ठीक है, संस्थापक कौन है इसके, चापेकर बंधु। कौन है? चापेकर बंधु इस व्यायाम मंडल के संस्थापक हैं। उनका नाम क्या क्या है? दामोदर हरि चापेकर एवं बालकृष्ण हरि चापेकर। इन्हीं को हम लोग क्या बोलते हैं? चापेकर बंधु कहते हैं। नाम क्या है? दामोदर हरि चापेकर और बालकृष्ण हरि चापेकर। इनको हम लोग क्या बोलते हैं? चापेकर बंधु। और यही क्या है, इस व्यायाम मंडल के संस्थापक हैं। व्यायाम मंडल के संस्थापक कौन है? चापेकर बंधु है। इन्होंने व्यायाम मंडल की स्थापना की है महाराष्ट्र के पुणे में। पुणे में इन्होंने व्यायाम मंडल की स्थापना की थी। ठीक है, ध्यान देना अब क्या हो रहा है इस समय पुणे में, पुणे में प्लेग जैसी गंभीर बीमारी फैली है, प्लेग जैसी गंभीर बीमारी फैली हुई है और वहां की जनता त्रस्त है, वहां की जनता त्रस्त है। और अंग्रेज क्या अभी प्रशासन संभाल रहे हैं, अंग्रेज जो है पुणे का यानी कि भारत का प्रशासन संभाल रहे हैं, तो उनकी जिम्मेदारी क्या है कि पुणे प्लेग, पुणे में प्लेग से रोकथाम कैसे करें। लेकिन उन्होंने, उन्होंने इस ओर कोई भी ध्यान नहीं दिया है, इस ओर कोई भी ध्यान नहीं किया है। जबकि जो दो अधिकारी हैं, दो अधिकारी कौन है, रैंड और आयस्ट, ठीक है, ये दो अधिकारी हैं जो अपॉइंट हुए हैं पुणे में प्लेग की रोकथाम के लिए, लेकिन ये प्लेग की बीमारी के बहाने क्या कर रहे हैं, लोगों के साथ दुर्व्यवहार कर रहे हैं। रैंड और आयस्ट नाम के जो दो अधिकारी हैं वो इलाज के नाम पर लोगों से क्या कर रहे हैं, दुर्व्यवहार कर रहे हैं, उनका गलत बर्ताव कर रहे हैं। और इसी से, इसी से आक्रोश में आकर, इसी से, इसी घटना से आक्रोश में आकर क्रांतिकारियों ने रैंड एवं आयस्ट की हत्या कर दी है। क्या बोल रहा हूं मैं, पुणे में एक गंभीर बीमारी फैली हुई, कौन सी, प्लेग जैसी गंभीर बीमारी फैली हुई है और अंग्रेज अपनी जिम्मेदारी से भाग रहे हैं। ठीक है, उस प्लेग की रोकथाम करने के बजाय इन्होंने दुर्व्यवहार, ये क्या कर रहे हैं, रैंड और आयस्ट नाम के अधिकारी दुर्व्यवहार कर रहे हैं। तब इन चापेकर बंधुओं ने, इन चापेकर बंधुओं ने रैंड एवं आयस्ट नाम के अधिकारियों की हत्या कर दी है। नाम क्या था उनका, रैंड एवं आयस्ट नाम के अधिकारियों की हत्या कर दी। जब हत्या कर दी गई है तब इनके खिलाफ मुकदमा दायर किया जाएगा। जब मुकदमा दायर होगा और आरोप सिद्ध हो गया, जब आरोप सिद्ध हो गया है तब चापेकर बंधुओं, चापेकर बंधु और विनायक रानाडे जी को फांसी की सजा सुनाई गई है। कौन कौन है?
चापेकर बंधु, मतलब दामोदर हरि चापेकर और बालकृष्ण हरि चापेकर, साथ ही साथ विनायक रानाडे जी को फांसी की सजा सुनाई गई है। क्लियर है ये? अब देखते हैं महाराष्ट्र में ही, महाराष्ट्र में ही अगले क्रांतिकारी समूह के बारे में, जिसका नाम क्या है? अभिनव भारत। नाम क्या है? अभिनव भारत। संस्थापक कौन इसके? विनायक दामोदर सावरकर एवं उनके भाई कौन? गणेश सावरकर। विनायक दामोदर सावरकर एवं गणेश सावरकर, इन्होंने अभिनव भारत की स्थापना की थी। ध्यान देना, स्टार्टिंग में, स्टार्टिंग में इस समूह का नाम कुछ अलग था और इसके मोटो भी, उद्देश्य भी अलग थे। ध्यान देना, सबसे पहले, सबसे पहले विनायक दामोदर सावरकर और गणेश सावरकर जी ने गणपति उत्सव मनाने के लिए, गणपति उत्सव मनाने के लिए एक समूह बनाया। विनायक दामोदर सावरकर जी और गणेश सावरकर जी, इन्होंने गणपति उत्सव मनाने के लिए एक मित्र मेला नाम का, मित्र मेला नाम का एक समूह बनाया था। किसने? विनायक दामोदर सावरकर जी और गणेश सावरकर जी ने गणपति उत्सव मनाने के लिए मित्र मेला नाम का समूह बनाया था। ठीक है, अब उस समूह में बहुत सारे लोग जुड़े हैं, उस समूह से बहुत सारे लोग जुड़ रहे हैं। तब एक बार, तब एक बार विनायक दामोदर सावरकर जी ने, ठीक है, इसे क्रांतिकारी समूह के रूप में परिवर्तित कर दिया है। उसका नाम क्या कर दिया अब? अभिनव भारत। उसका नाम कर दिया क्या? अभिनव भारत कर दिया। ठीक है, इसी कारण दोनों में ध्यान देना, क्वेश्चन पूछ चुका है कि मित्र मेला की स्थापना किसने की है, तब भी क्या आएगा? सावरकर जी आएगा। और अगर पूछ रहा अभिनव भारत तो भी सावरकर जी ही इसका आंसर है। ठीक है, दोनों की स्थापना वी डी सावरकर जी ने ही मेनली की थी। वी डी सावरकर जी ने ही इसकी स्थापना की थी, बल्कि गणेश सावरकर जी क्या है, उनके सहयोगी, जो उनके भाई है उनके क्या है, सहयोगी हैं। ठीक है, मुख्य नाम किनका है? विनायक दामोदर सावरकर जी, जिसको हम बोलते हैं वी डी सावरकर जी। ठीक है, अब ध्यान देना, इन्होंने एक बुक लिखी है, सावरकर जी ने एक बुक लिखी, कौन सी? भारत का स्वतंत्रता संग्राम। भारत का स्वतंत्रता संग्राम नामक इन्होंने बुक लिखी है। ध्यान देना, ये मैजिनी से, मैजिनी से बहुत ज्यादा प्रभावित है। वी डी सावरकर जी एक व्यक्ति है, नाम क्या है? मैजिनी, उनसे बहुत ज्यादा प्रभावित है और उनकी जीवनी पर उन्होंने एक बुक लिखी है। मैजिनी कौन थे? इटली में राजतंत्र के घोर विरोधी थे। राजतंत्र के घोर विरोधी कौन है? मैजिनी है। और उस मैजिनी के जीवन पर सावरकर जी ने एक बुक लिखी थी। ठीक है, साथ ही साथ सावरकर जी ने भारत का स्वतंत्रता, स्वतंत्रता संग्राम नामक एक पुस्तक भी लिखी है, जिससे जो भारत का युवा वर्ग है पढ़ पढ़ रहा है और पढ़कर पढ़कर उन्होंने उनके मन में अंग्रेजों के प्रति क्या है, घृणा जागृत है, घृणा जागृत हो रही है, क्रांतिकारी भावना जागृत हो रही है। तब जो युवा वर्ग है इस समूह से, इस अभिनव भारत से जुड़ पा रहा है, अभिनव भारत से जुड़ पा रहा है, उनकी बातों को समझ पा रहा है, उनके मन में क्या आ रहा है, ब्रिटिश संघ के प्रति आक्रोश आ रहा है। इसी बीच, इसी बीच सावरकर जी 1906 में कहां चले गए हैं? लंदन चले गए हैं। सावरकर जी 1906 में कहां चले गए हैं? लंदन चले गए हैं। लेकिन बाकी उनके सहयोगी और उनका समूह कहाँ पूरा भारत में ही है, पूरा समूह कहाँ है? भारत में ही है। और उस अभिनव भारत के, अभिनव भारत के एक बहुत ही महत्वपूर्ण सदस्य कौन है? पांडुरंग महादेव बापट जी। नाम क्या है? पांडुरंग महादेव बापट जी, जिन्हें अभिनव भारत ने बम बनाने की कला सीखने कहाँ भेजा है? पेरिस भेजा है। कहाँ भेजा है? पेरिस भेजा है। बम बनाने की कला सीखने कहाँ भेजा है? पेरिस भेजा है, ताकि वह बम बनाना सीख के आए और भारत आकर खुद से बम बनाए और उस बम को हम लोग अंग्रेजों के ऊपर फोड़ेंगे। हाँ, सोच रहे हैं कौन? अभिनव भारत मेंबर सोच रहे हैं क्या कि उस बम को अब अंग्रेजों के अगेंस्ट में इस्तेमाल करना है। इसी कारण पांडुरंग महादेव बापट जी को पेरिस भेजा गया था बम बनाने के लिए। ठीक है, अब देखते हैं, ध्यान देना, इस अभिनव भारत के सह संस्थापक कौन है? गणेश सावरकर जी। फिर इनका पूरा नाम क्या है? गणेश दामोदर सावरकर जी का है। इस अभिनव भारत के सह संस्थापक है। ठीक है, इन्होंने कविताओं की कविताओं की दो पुस्तक लिखी है क्रांतिकारी भावना जागृत करने के लिए। इस अभिनव भारत के समूह के लिए कविताओं की दो पुस्तक लिखी है और उन पुस्तकों के माध्यम से युवाओं में क्रांतिकारी भावना जागृत करना चाह रहे थे। और इन्हीं कविताओं की पुस्तक के आधार पर, इन्हीं कविताओं की पुस्तक के आधार पर अंग्रेजों ने उन्हें अब निर्वासित कर दिया है। उन्होंने गणेश सावरकर जी को निर्वासित कर दिया क्योंकि उन्होंने कविताओं की दो पुस्तक लिखी थी अभिनव भारत के लिए युवाओं में क्रांतिकारी भावना जागृत करने हेतु। इसी कारण उन्हें अब निर्वासित कर दिया गया, उन्हें निर्वासित कर दिया गया। अब इसी बीच एक घटना हो रही, इसी बीच एक घटना होने वाली कहां पर? नासिक में, महाराष्ट्र में नासिक में एक घटना होने वाली है। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं? नासिक षड्यंत्र केस। क्या कहते हैं? नासिक षड्यंत्र केस कहते हैं। अब इसी को कहते हैं क्या? जैक्सन हत्याकांड। क्या बोलते हैं? जैक्सन हत्याकांड। अब इसी को बोलते हैं क्या? नासिक षड्यंत्र केस। क्या बोलते हैं? नासिक षड्यंत्र केस। कब हुआ है? 1909 में। कब हुआ है? 1909 में। देखते हैं हुआ क्या था। ठीक है, एक व्यक्ति है, नाम क्या है? अनंत लक्ष्मण कन्हारे जी। नाम क्या है? अनंत लक्ष्मण कन्हारे जी, जो कि अभिनव भारत से जुड़े हुए हैं, जो कि अभिनव भारत से जुड़े हुए थे। नाम क्या था उनका? अनंत लक्ष्मण कन्हारे जी। ठीक है, अब नासिक के एक मजिस्ट्रेट है, नासिक के जिला मजिस्ट्रेट है, नाम है क्या है उनका? जैक्सन। नाम क्या है? जैक्सन, जो कि बहुत ही निर्दयी है, भारतीयों के लिए बहुत ही निर्दयी है और उनके अगेंस्ट में हर बार उनके अगेंस्ट में ही फैसला सुनाते हैं कौन? ये जैक्सन जी। तब उनसे परेशान होकर, तब उनसे परेशान होकर अनंत लक्ष्मण कन्हारे जी ने, अनंत लक्ष्मण कन्हारे जी ने जैक्सन की हत्या कर दी है। कौन है वो जैक्सन? नासिक के जिला मजिस्ट्रेट हैं और उनकी हत्या अनंत लक्ष्मण कन्हारे जी के द्वारा कर दी गई है। ठीक है, जब हत्या कर दी गई है तब अनंत लक्ष्मण कन्हारे जी साथ ही साथ उनके सहयोगी कौन है? गोपाल कृष्ण जी गोपाल कर्वे। नाम क्या है? कृष्ण जी गोपाल कर्वे और विनायक देशपांडे। इन तीनों को फांसी की सजा सुनाई गई है। ठीक है, अनंत लक्ष्मण कन्हारे जी ने नासिक के जिला मजिस्ट्रेट जैक्सन की हत्या कर दी क्योंकि वह हमेशा हमेशा भारतीयों के अगेंस्ट में, ठीक है, सुनवाई करते हैं, जानबूझकर भारतीयों को मुजरिम बनाते हैं। कौन है ये? जैक्सन। इसी का परेशान है कौन इनसे? पूरे भारतीय परेशान है। तब अनंत लक्ष्मण कन्हारे जी ने, जो कि अभिनव भारत के मेंबर है, इन्होंने जैक्सन की हत्या कर दी है नासिक में।
इसी को क्या बोला गया है? नासिक षड्यंत्र केस बोला गया या फिर बोला गया क्या? जैक्सन हत्याकांड। ठीक है, अब अभियुक्त कौन बने हैं? आनंद लक्ष्मण कन्हारे जी। साथ ही साथ उनके सहयोगी कौन है? कृष्ण जी गोपाल कर्वे और विनायक देशपांडे। इन तीनों को, इन तीनों को क्या हुई है? फांसी की सजा हुई है। इन तीनों को फांसी की सजा सुनाई गई है। ध्यान देना, अब सब किसके मेंबर हैं? सब इस अभिनव भारत के मेंबर है। सब इस अभिनव भारत के मेंबर है। और अभिनव भारत की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? V D Savarkar ji. V D Savarkar ji के द्वारा अभिनव भारत की स्थापना की गई थी। और इस अभिनव भारत के मेंबर कौन है? आनंद लक्ष्मण कन्हारे जी, गोपाल कृष्ण जी गोपाल कर्वे जी और विनायक देशपांडे इस अभिनव भारत के ही मेंबर हैं। तब अंग्रेजों ने अंग्रेजों ने क्या बयान जारी किया कि इस हमले में, इस हमले में या फिर नासिक षड्यंत्र केस में वी डी सावरकर जी का हाथ भी है। वी डी सावरकर जी का भी हाथ है और इनके कहने पर ही, इनके कहने पर ही इन लोगों ने जैक्सन की हत्या की है, ऐसा अंग्रेजों का मानना है। तब वी डी सावरकर जी को लंदन से गिरफ्तार किया जाएगा, लंदन से गिरफ्तार किया जाएगा। वी डी सावरकर जी को लंदन से गिरफ्तार किया जाएगा और उन्हें अब भारत लाया जा रहा है। वी डी सावरकर जी को भारत लाया जा रहा है। ध्यान देना, एक बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि किस जहाज से, किस जहाज से वी डी सावरकर जी को भारत लाया जा रहा है। ध्यान देना, एस एस मोरिया, नाम क्या है? S S Moria. S S Moria नामक जहाज से वी डी सावरकर जी को भारत लाया जा रहा है। वी डी सावरकर जी को एस एस मोरिया जहाज से भारत लाया जा रहा था और बाद में, बाद में इनके ऊपर क्या चलेगी, मुकदमा चलेगा और मुकदमे के पश्चात इन्हें कहां भेज दिया गया है? काले पानी की सजा दी गई, इन्हें काला पानी की सजा दी गई है। वी डी सावरकर जी को काला पानी की सजा सुनाई गई है। क्लियर है? खत्म होता है क्या? महाभारत, सॉरी महाभारत नहीं, महाराष्ट्र में। महाराष्ट्र में जो क्रांतिकारी समूह है उनके बारे में अपन पढ़ चुके हैं। अब देखते हैं बंगाल के बारे में। बंगाल में कौन कौन से क्रांतिकारी समूह की स्थापना हुई है इस पहले चरण में देखते हैं अपन। देखते हैं अब बंगाल में क्रांतिकारी समूह के बारे में। ठीक है, सबसे बड़ा नाम किसका आता है? अनुशीलन समिति का। जब भी बंगाल में क्रांतिकारी समूह के बारे में पढ़ रहे हैं सबसे बड़ा नाम किसका है? इस अनुशीलन समिति का आया है, नाम आया है, जिसके संस्थापक कौन है? सतीश चंद्र बसु एवं पी मित्र जी। सतीश चंद्र बसु एवं पी मित्र, इन्होंने ही मूलतः अनुशीलन समिति की स्थापना की थी। नाम क्या है? सतीश चंद्र बसु जी एवं पी मित्र जी ने अनुशीलन समिति की स्थापना की थी। अनुशीलन समिति इनके ही विचारों का परिणाम है, सतीश चंद्र बसु एवं पी मित्र के विचारों का ही परिणाम था। लेकिन जब भी क्वेश्चन पूछा गया है, कैसे पूछा गया है कि ढाका में अनुशीलन समिति की स्थापना किसने की या फिर कलकत्ता में अनुशीलन समिति की स्थापना किसने की? ध्यान देना, इस अनुशीलन समिति के दो हेडक्वार्टर से दो हिस्से हैं। इस अनुशीलन समिति के दो हिस्से कहां कहां पर? ढाका में और कलकत्ता में। और वहां पर इंडिविजुअली, वहां पर इंडिविजुअली संस्थापक के नाम आपके एग्जाम में पूछता है कि ढाका में, ढाका में इस अनुशीलन समिति की स्थापना किसने की है? ध्यान देना, पुलिन दास एवं पी मित्र ने। पुलिन दास एवं पी मित्र जी ने ढाका में अनुशीलन समिति की स्थापना की है। वहीं पर कलकत्ता की अनुशीलन समिति की स्थापना भूपेंद्र दत्त एवं बारिंद्र घोष जी के द्वारा की गई है। यही याद रखना है आपको, ठीक है। अनुशीलन समिति की स्थापना मूलतः सतीश चंद्र बसु एवं पी मित्र के, के द्वारा की गई थी। ये उनके ही विचारों की उपज थी। जबकि अनुशीलन समिति जे के दो हेडक्वार्टर जो है कहां पर? ढाका और कलकत्ता में। ढाका में इसकी स्थापना पुलिन दास एवं पी मित्र ने, वहीं कलकत्ता में इसकी स्थापना भूपेंद्र दत्त एवं बारिंद्र घोष जी ने की थी, ठीक है। अब इनमें से एक व्यक्ति बहुत ही महत्वपूर्ण है, कौन है? बारिंद्र घोष जी। बारिंद्र घोष जी बहुत ही महत्वपूर्ण है। महत्वपूर्ण क्यों है? ध्यान देना, इन्होंने दो पुस्तक लिखी है। इन्होंने दो पुस्तक लिखी है। कौन कौन सी? भवानी मंदिर और वर्तमान रणनीति। भवानी मंदिर और वर्तमान रणनीति दो पुस्तक है इसकी, बारिंद्र घोष जी की दो पुस्तक है। इनमें से जो वर्तमान रणनीति है, इसमें से जो वर्तमान रणनीति है वो क्या है? बंगाल के क्रांतिकारियों की पाठ्य पुस्तक है। बंगाल के क्रांतिकारियों की पाठ्य पुस्तक मानी गई है। मतलब क्या है, जो भी युवा क्रांतिकारी इस अनुशीलन समिति से जुड़ता है उसे पहले यह बुक पढ़ने को देंगे और इस बुक के माध्यम से उसमें देश प्रेम की भावना जागृत होती है। इतनी बेहतरीन पुस्तक है ये वर्तमान रणनीति, ठीक है। जो भी युवा इस पुस्तक को पढ़ता है उसके मन में क्या होता है, देश प्रेम अपने आप फटकर बाहर आने लगता है, ठीक है। ऐसी पुस्तक है वर्तमान रणनीति जो कि बंगाल के क्रांतिकारियों की पाठ्य पुस्तक बनाई गई है, ठीक है। अब इसी बीच, इसी बीच इनके द्वारा, इनके द्वारा युगांतर पत्रिका प्रकाशित की है। बारिंद्र घोष जी के द्वारा युगांतर पत्रिका प्रकाशित की गई थी। यहां तक सब सही था, लेकिन कुछ दिनों बाद, कुछ दिनों बाद इस युगांतर पत्रिका पर अंग्रेजों के द्वारा बैन लगाया गया। युगांतर पत्रिका पर अंग्रेजों के द्वारा बैन लगाया गया था और उसके बाद से ही, उसके बाद से ही ये अनुशीलन समिति आ हुई है, अब हिंसक हो गई है। अनुशीलन समिति हिंसक हो गई है क्योंकि इनकी युगांतर पत्रिका पर बैन लगा दिया गया था। मतलब क्या है, अब अपने विचारों को पहुंचाने का माध्यम उनसे छीन लिया गया है। तब ये अनुशीलन समिति हुई, अब हिंसक हो गई है। अब हिंसा कहां दिखाएंगे? पढ़ने वाले हैं, पढ़ने वाले हैं। अब ये हिंसा कहां दिखाने वाले हैं, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, मुजफ्फरपुर बम कांड। क्या बोलते हैं? मुजफ्फरपुर बम कांड। डाली हेडिंग मुजफ्फरपुर बम कांड। हुआ क्या था, एक न्यायाधीश है, ठीक है, नाम क्या है? डी एच किंग्सफोर्ड। नाम क्या है? डी एच किंग्सफोर्ड। ध्यान देना, ये कलकत्ता का मजिस्ट्रेट है। नाम क्या है? डी एच किंग्सफोर्ड। ये बहुत निर्दयी है भारतीयों के लिए, बहुत निर्दयी कौन है? डी एच किंग्सफोर्ड। ये महाशय भी हमेशा भारतीयों के अगेंस्ट में ही फैसला देते हैं, ये महाशय भी हमेशा भारतीयों के अगेंस्ट फैसला देते हैं और साथ ही साथ उन्हें बहुत ही बहुत ही कठोर सजा देते हैं। डी एच किंग्सफोर्ड जो है भारतीयों को बहुत ही कठोर सजा दे रहे हैं। तब अंग्रेज जो सरकार है इनसे भयंकर खुश है। अंग्रेज सरकार क्या है, इनसे भयंकर खुश है और इनको प्रमोशन मिला है भारतीयों को, क्योंकि कठोर दंड दे रहे हैं इसी कारण इन्हें प्रमोशन मिला है। अब इन्हें मुजफ्फरपुर में सत्र न्यायाधीश बनाया गया है, मुजफ्फरपुर में सत्र न्यायाधीश बनाया गया और वहां भी यहाँ पर निर्णय दे रहे हैं, ठीक है, वहां भी भारतीयों के अगेंस्ट में ये निर्णय दे रहे हैं। तब युगांतर समिति, ठीक है, इस अनुशीलन समिति के अंदर में एक और समिति कौन सी? युगांतर समिति। कौन समिति है? युगांतर समिति। उस समिति की बैठक में निर्णय लिया गया है, उस समिति की बैठक में निर्णय लिया गया है कि ये डी एच किंग्सफोर्ड है, ये सही आदमी नहीं है, इसको निपटा देना चाहिए, ठीक है, इसको मारना जरूरी है। ऐसा निर्णय युगांतर समिति की बैठक में लिया गया है कि डी एच किंग्सफोर्ड को मारना है, ठीक है। और इस बात की जिम्मेदारी दो युवाओं ने उठाई। कौन कौन से हैं? प्रफुल्ल चाकी एवं खुदीराम बोस जी को इस बात की जिम्मेदारी दी गई है क्या कि डी एच किंग्सफोर्ड की हत्या करनी है, ठीक है। इस बात की जिम्मेदारी प्रफुल्ल चाकी और खुदीराम बोस जी को दी गई है। तब इन दोनों ने तब इन दोनों ने 30 अप्रैल 1908 का दिन निश्चित किया, 30 अप्रैल 1908 का दिन निश्चित किया है और प्रफुल्ल चाकी एवं खुदीराम बोस जी ने डी एच किंग्सफोर्ड की गाड़ी पर बम फेंका है, ठीक है। प्रफुल्ल चाकी एवं खुदीराम बोस जी ने डी एच किंग्सफोर्ड की गाड़ी पर बम फेंका है। अब बम तो फेंक दिया लेकिन वो किंग्सफोर्ड की गाड़ी पर नहीं गिरा, ठीक है। जिस जिस बग्गी पर, जिस बोगी पर डी एच किंग्सफोर्ड बैठे हैं वहां पर वो नहीं गिरा है। जब बम फटा, जब बम फटा तो उस बम दुर्घटना में, उस बम दुर्घटना में मिस्टर कैनेडी, मिस्टर कैनेडी की पत्नी और बच्चे मारे गए हैं, ठीक है। मरा किस कौन नहीं है, डी एच किंग्सफोर्ड नहीं मरा है, जो कि दुश्मनी किनसे है, डी एच किंग्सफोर्ड से है, और उसको मारने के लिए उन्होंने बम फेंका था, लेकिन उस बम दुर्घटना में मिस्टर कैनेडी की पत्नी एवं बच्चे मारे गए। ध्यान देना, जो मिस्टर कैनेडी हैं वो भारतीयों से क्या लगते हैं, भारतीयों के प्रति उनमें सम्मान की भावना है, मतलब भारतीयों को संदेह की दृष्टि से नहीं देखते हैं बल्कि उनसे प्रेम करते हैं, उनसे सद्भावना रखते हैं। कौन? मिस्टर कैनेडी, और उनकी ही पत्नी और बच्चे मारे गए हैं इस दुर्घटना में। बहुत ही दुखद हादसा हो गया, बहुत ही दुखद हादसा हो गया कि डी एच किंग्सफोर्ड को मारने वाले थे, लेकिन भारतीयों से सद्भावना रखने वाले व्यक्ति कौन है? मिस्टर कैनेडी, और उनकी ही पत्नी और बच्चे इस बम दुर्घटना में मारे गए हैं, ठीक है। मतलब क्या है, इन दोनों के मन में, प्रफुल्ल चाकी जी और खुदीराम बोस जी के मन में क्या है, अत्यंत ग्लानि है, अत्यंत ग्लानि की भावना है कि हमने गलत व्यक्तियों को मार दिया है। और इस ग्लानि को सहन नहीं कर पाए कौन? प्रफुल्ल चाकी जी इस ग्लानि को सहन नहीं कर पाए और उन्होंने आत्महत्या कर ली है, ठीक है। उन्हें दुख हो रहा है और जब दुख बर्दाश्त नहीं हुआ तब प्रफुल्ल चाकी जी ने आत्महत्या कर ली, क्योंकि इस घटना में मिस्टर कैनेडी जो भारतीय सद्भावना रखते हैं उनकी पत्नी और बच्चे मारे गए थे, इसीलिए प्रफुल्ल चाकी जी ने आत्महत्या कर ली है। बचे कौन है? खुदीराम बोस जी। बचे कौन है? खुदीराम बोस जी, जिन पर अभी मुकदमा चलाया जाएगा और बाद में इन्हें फांसी की सजा सुनाई गई है। इस खुदीराम बोस जी को फांसी की सजा सुनाई गई है। अब सबसे महत्वपूर्ण क्या है, ध्यान देना, जो खुदीराम बोस जी हैं सबसे युवा क्रांतिकारी हैं जिन्हें फांसी की सजा सुनाई गई है। सबसे कम उम्र के क्रांतिकारी जो शहीद हुए कौन है? खुदीराम बोस जी है। मात्र 19 साल के थे, मात्र 19 साल के थे जब इन्हें फांसी की सजा सुनाई गई। कौन है? खुदीराम बोस जी। और ये क्वेश्चन पूछ चुका है प्री में कि सबसे कम उम्र के क्रांतिकारी जो शहीद हुए कौन है? खुदीराम बोस जी। कौन है? खुदीराम बोस जी। इनका नाम इस मुजफ्फरपुर बम कांड में पाया गया, संलग्न है, ठीक है। क्या हुआ समझ में आया कहानी? अब देखते हैं अलीपुर षड्यंत्र केस के बारे में। डाली हेडिंग अलीपुर षड्यंत्र केस। देखते हैं अब अलीपुर षड्यंत्र केस अर्थात अलीपुर कॉन्स्पिरेसी 1908 के बारे में, ठीक है। इसके बारे में मैं उल्लेख कर चुका हूं, ठीक है। जब हम लोग पढ़े स्वदेशी एवं बहिष्कार आंदोलन, तब वहां पर पढ़े थे क्या कि उग्रवादी या फिर गरम दल के चतुर्थ स्तंभ अरविंद घोष जी, ठीक है, अरविंद घोष जी को कैसे अंग्रेजों ने ठिकाने लगाया है, इस बारे में अपन पढ़ चुके हैं कि कैसे उन पर मुकदमा दायर किया था, ठीक है। उसके बारे में अपन देखने वाले हैं। अलीपुर षड्यंत्र केस कब हुआ है? 1908 में। क्या हुआ है ध्यान देना, इस समय अंग्रेज अवैध हथियारों की तलाश कर रही कौन कौन से भारतीय अवैध हथियार इस्तेमाल कर रहे हैं जिनके पास लाइसेंस नहीं है, और इसी कड़ी में उन्होंने एक रेड डाली है, एक रेड डाली है अवैध अवैध हथियारों की जब्ती के लिए। कहां पर? मानिकटोला उद्यान कलकत्ता में। मानिकटोला उद्यान कलकत्ता में उन्होंने रेड मारी है ताकि अवैध हथियारों को जब्त किया जा सके। और इस अवैध हथियार रखने के आरोप में इन्होंने कुल चौंतीस लोगों को, कुल चौंतीस लोगों को गिरफ्तार किया है। अवैध हथियार रखने के जुर्म में उन्होंने मानिकटोला उद्यान कलकत्ता में छापा मारा है, जहां से चौंतीस लोगों को गिरफ्तार किया गया है। ध्यान देना, उन चौंतीस लोगों में कौन कौन शामिल है? अरविंद घोष जी, साथ ही साथ बारिंद्र घोष जी, अरविंद घोष जी और बारिंद्र घोष जी। और इन सब चौंतीस लोगों को कलकत्ता के अलीपुर अदालत में, कलकत्ता के अलीपुर अदालत में पेश किया गया है। कौन कौन है? कुल चौंतीस लोग हैं, जिसमें से अरविंद घोष जी और बारिंद्र घोष जी शामिल हैं, ठीक है। अरविंद घोष जी के बारे में बोला हूं मैं क्या, वो गरम दल के चतुर्थ स्तंभ थे, उनके बारे में पढ़ेंगे, पढ़ चुके हैं, ठीक है। और बारिंद्र घोष जी कौन है? अभी पढ़े हैं, ठीक है, अभी पढ़े हैं, जब पढ़े क्या कलकत्ता में क्रांतिकारी आंदोलन, ठीक है, उनके बारे में पढ़ चुके हैं, इनकी बुक के बारे में पढ़े हैं, युगांतर पत्रिका भी इनके द्वारा ही प्रकाशित की गई थी।
अब ध्यान देना, जब इन पर केस चला है, जब इन पर अलीपुर अदालत में केस चला है, तब अरविंद घोष जी पर आरोप सिद्ध नहीं हो पाया। अरविंद घोष जी पर आरोप सिद्ध नहीं हो पाया कि वो अवैध हथियार रखे थे, क्योंकि उनके पास से कोई भी हथियार जब्त नहीं हुआ, इसी कारण इन पर आरोप सिद्ध नहीं हो पाया, जबकि अन्य लोगों पर आरोप सिद्ध हो गया। और उनमें से प्रमुख कौन है? बारिंद्र घोष जी, जिन्हें आजीवन काला पानी की सजा सुनाई गई, जिन्हें आजीवन काला पानी की सजा सुनाई गई है। जब अरविंद घोष जी पर आरोप सिद्ध नहीं हो पाया, तब कुछ दिनों पश्चात इन्हें आजाद कर दिया जाए। तब अरविंद घोष जी को कुछ दिनों पश्चात आजाद कर दिया जाएगा, जहां से वे मुक्त होकर कहा जाएंगे? पांडिचेरी। कहा जाएंगे? पांडिचेरी। अब वहां पर उन्होंने एक आश्रम की स्थापना की है। वो आश्रम का नाम आपसे प्री में पूछ सकता है अगर पेपर का लेवल हाई सेट करता है, ठीक है। ध्यान देना, अरविंद घोष जी ने पांडिचेरी में ऑरविले आश्रम की, कौन सा आश्रम की? ऑरविले आश्रम की। नाम याद रखना ना, अरविंद और ऑरविले मैच हो रहा हल्का हल्का, ठीक है। अरविंद घोष जी ने पांडिचेरी में ऑरविले आश्रम की स्थापना की और बाद में इन्होंने यहां से संन्यास धारण कर दिया, ठीक है। अरविंद घोष जी ने अब संन्यास धारण कर रहे हैं, अब ये सन्यासी बन गए हैं, इनको दुनिया से मतलब नहीं है, ठीक है। सन्यासी बन गए कौन? अरविंद घोष जी, ठीक है। क्रांतिकारी आंदोलन का प्रथम चरण भारत में समाप्त होता है, ठीक है। अब देखते हैं इसी समय पर, इसी समय पर जो लोग विदेश में बसे हुए हैं वे भी भारत की आजादी के लिए कार्य कर रहे हैं क्रांतिकारी समूहों के माध्यम से। उनके बारे में भी हल्का सा पढ़ना है, ठीक है। जो प्रमुख प्रमुख है दो से तीन, उनके बारे में कम से कम दो मार्क्स के लायक आपको पता होना चाहिए कि अगर क्वेश्चन में भूला भटके आ गया तो उनके बारे में लिखना कैसे है, क्या लिखना है, ठीक है। पढ़ते हैं क्या पढ़ते हैं क्या विदेशों में क्रांतिकारी आंदोलनों के बारे में, विदेशों में क्रांतिकारी आंदोलनों के बारे में। अब इनमें से कुछ लोग ऐसे हैं जो खुद ब्रिटेन में रहते हैं, ब्रिटेन में रह रहे हैं और ब्रिटेन में रहकर ही ब्रिटेन के अगेंस्ट में बना रहे हैं, क्रांतिकारी समूह बना रहे हैं। मतलब हिम्मत की दाद देनी पड़ेगी, ठीक है। हिम्मत में कोई कमी नहीं है क्योंकि लोग इंग्लैंड में हैं, ब्रिटेन में हैं और ब्रिटेन के अगेंस्ट में क्या बना रहे हैं, क्रांतिकारी समूह बना रहे हैं। और उन्हीं में से एक समूह कौन सा है? India home rule society. England में एक समूह है, नाम क्या है? इंडिया होम रूल सोसाइटी, जिसकी स्थापना किसने की है? श्याम जी कृष्ण वर्मा, जिसकी स्थापना श्याम जी कृष्ण वर्मा ने लंदन में की है। नाम क्या है? India home rule society. अब इनकी एक पत्रिका भी है, इनकी एक पत्रिका भी है, श्याम जी कृष्ण वर्मा जी की एक पत्रिका है जिसमें ये अपने विचार प्रस्तुत करते हैं। उस बुक पत्रिका का नाम भी बहुत ही महत्वपूर्ण है, प्रिय पूछते हैं, नाम क्या है उसका? Indian sociologist, Indian sociologist Shyam ji Krishna Varma की पत्रिका, जिसमें वे अपने विचार रखते हैं और अपने विचारों के माध्यम से व्यक्तियों को भारत की आजादी के लिए प्रेरित करने का प्रयास करते हैं। कौन? श्याम जी कृष्ण वर्मा। इन्होंने लंदन में इंडिया होम रूल सोसाइटी की स्थापना की थी। अब ध्यान देना, जो भारतीय वहां जा रहे हैं, जो भारतीय वहां जा रहे हैं उन्हें संगठित करने के लिए, संगठित करने के लिए श्याम जी कृष्ण वर्मा ने वहां पर एक हॉस्टल की स्थापना की है, एक हॉस्टल की स्थापना की है। उस हॉस्टल का नाम दिया क्या? इंडिया हाउस। नाम क्या दिया है? इंडिया हाउस नामक नाम दिया किसने? श्याम जी कृष्ण वर्मा ने लंदन में एक हॉस्टल खोल दिया है जहां पर केवल भारतीय रहेंगे और भारतीय संगठित महसूस हो, इसीलिए उन्होंने इंडिया हाउस की स्थापना कर दी जो कि एक हॉस्टल है। ध्यान देना, कुछ दिनों पश्चात ही, कुछ दिनों पश्चात ही ये इंडिया हाउस क्या बन गया है, अब क्रांतिकारियों का अड्डा बन गया, क्रांतिकारियों का अड्डा बन गया, जहां पर वे ब्रिटेन में रहकर ही, ब्रिटेन में रहकर ही ब्रिटेन के अगेंस्ट प्लानिंग करते हैं, प्लॉटिंग करते हैं कि कैसे उनको मारना है। ठीक है, इंडिया हाउस की स्थापना श्याम कृष्ण वर्मा ने की थी, यही क्या बन गया है, क्रांतिकारियों का अड्डा बन चुका है। और वहीं पर एक चीज की प्लानिंग हुई है, यहीं पर एक चीज की प्लानिंग हुई है, कर्जन वाली को मारना है, कर्जन वाली को मारने की प्लानिंग हुई है। और इस काम को अंजाम किसने दिया है? मदन लाल धिंगरा जी ने। मदन लाल धिंगरा जी ने इस काम को अंजाम दिया है। इन्होंने कर्जन वाली की हत्या कर दी है। मदन लाल धिंगरा जी ने कर्जन वाली की हत्या कर दी है और बाद में धिंगरा जी को इस काम के लिए क्या मिलेगी? फांसी की सजा मिलेगी, क्योंकि उन्होंने ब्रिटेन में रहकर ही कर्जन वाली की हत्या कर दिया। ठीक है, इसी कारण अब क्या मिलेगी इनको? फांसी की सजा मिलेगी। किसको? मदन लाल धिंगरा जी को। ये था इंग्लैंड में इंडिया होम रूल सोसाइटी के बारे में। दो मार्क्स से ऊपर नहीं पूछना चाहिए और दो मार्क्स के लिए इतना फैक्ट काफी है। ठीक है, अब आते हैं यहां पर पेरिस में। अब आते हैं यहां पर पेरिस में, जो कहा स्थित है? फ्रांस में। फ्रांस में है पेरिस। ध्यान देना, अब इंग्लैंड के, इंग्लैंड के हाउस ऑफ कॉमन्स में इस इंडिया हाउस के इंडिया हाउस का मुद्दा बहुत जोर से उछाला गया है। ठीक है, जो इंग्लैंड में हाउस ऑफ कॉमन्स है वहां पर ये इंडिया हाउस का मुद्दा बहुत जोर से उछला है। तब जो श्याम जी कृष्ण वर्मा है इंग्लैंड से कहां चले गए हैं? पेरिस चले गए। तब ये श्याम जी कृष्ण वर्मा कहां चले गए हैं? इंग्लैंड से पेरिस चले गए। और वहां पर पेरिस में एक पहले से ही, पहले से ही समूह स्थापित है जो भारत की आजादी के लिए कार्यरत है। ठीक है, वहां पर पेरिस में पेरिस इंडियन सोसाइटी नाम का समूह पहले से ही कार्यरत है। जब श्यामजी कृष्ण वर्मा कहां गए हैं? इंग्लैंड से पेरिस गए हैं, तब वहां पर पेरिस इंडियन सोसाइटी नाम का समूह पहले से ही कार्यरत है, जिसकी स्थापना किसने की थी? मैडम भीखाजी कामा ने। मैडम भीखाजी कामा ने क्या किया है? पेरिस इंडियन सोसाइटी की स्थापना पेरिस में की थी, जो भारत की आजादी के लिए फ्रांस में काम कर रहा है। ठीक है, और श्याम कृष्ण वर्मा अब यहां आकर इनके सहयोगी के रूप में कार्य करेंगे। श्याम कृष्ण वर्मा अब पेरिस आकर मैडम भीखाजी कामा के सहयोगी के रूप में कार्य करेंगे। अब यहां पर एक पॉज लेता हूं, है ना, सुनना मैडम भीखाजी के काम, मैडम भीखाजी कामा के बारे में सुनना। ठीक है, प्री में दो बार इनके बारे में क्वेश्चन पूछा गया और दोनों क्वेश्चन यहाँ पर लिख दिया हूं। ठीक है, ध्यान देना, इनको बोलते हैं क्या अपन? भारतीय क्रांति की मां कहते हैं। क्या बोलते हैं? भारतीय क्रांति की मां कहते हैं मैडम भीकाजी कामा को। ये क्वेश्चन पूछ चुका है दो से तीन बार। साथ ही साथ दो बार क्वेश्चन यही पूछा गया है क्या मैडम भीकाजी कामा ने कौन से देश में तिरंगा फहराया या फिर किस व्यक्ति ने पहली बार अंतरराष्ट्रीय समाजवादी कांग्रेस में तिरंगा लहराया था? कौन है वो? मैडम भीकाजी कामा है, जिन्होंने 1907 में जर्मनी के स्टुटगार्ट शहर में आयोजित अंतरराष्ट्रीय समाजवादी कांग्रेस में पार्टिसिपेट किया था और वहीं पर इन्होंने तिरंगा फहराया। किसने? मैडम भीकाजी कामा ने। ठीक है, ये बात आपको याद रखनी है। इन्होंने पेरिस में पेरिस इंडियन सोसाइटी की स्थापना भी की थी। ठीक है, अब पढ़ते हैं तीसरे समूह के बारे में। ठीक है, ठीक है, लास्ट क्रांतिकारी समूह जो विदेशों में कौन सा है? ये गदर पार्टी। कौन सा है? ये गदर पार्टी है, जिसकी स्थापना कहाँ हुई है? अमेरिका में। कहाँ हुई इसकी स्थापना? अमेरिका में लाला हरदयाल जी ने। गदर पार्टी की स्थापना अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को शहर में किसने की है? लाला हरदयाल जी ने की। कब की है? 1 नवंबर 1919 को। 1 नवंबर 1919 को लाला हरदयाल जी ने अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को नगर में गदर पार्टी की स्थापना की थी। 1919 में, 1 नवंबर 1919 में इन्होंने गदर पार्टी की स्थापना की थी। इस पार्टी के, इस पार्टी गदर पार्टी के प्रमुख नेता कौन है? इस पार्टी के प्रमुख नेता कौन कौन है? रामचंद्र जी हैं, सोहन सिंह भाकना जी हैं और भाई परमानंद जी है। साथ ही साथ कौन है? लाला हरदयाल जी स्वयं है। लाला हरदयाल जी स्वयं है क्योंकि इन्होंने इसकी स्थापना की है। अन्य कौन है महत्वपूर्ण? रामचंद्र जी, सोहन सिंह भाकना जी एवं भाई परमानंद जी। अब ध्यान देना, लाला हरदयाल जी ने इस गदर पार्टी के प्रचार प्रसार के लिए गदर पत्रिका, गदर पत्रिका भी प्रकाशित की है, जो कि अलग-अलग भाषाओं में उपलब्ध है। गदर पत्रिका जो है अलग-अलग भाषाओं में उपलब्ध है। कौन-कौन से भाषा में? उर्दू, गुरुमुखी, हिंदी और इंग्लिश। इन चारों भाषाओं में ये गदर पत्रिका प्रकाशित होती है, जिनको पढ़कर, जिनको पढ़कर क्या है, जो भारतीय बसे हुए हैं इस अमेरिका में, सब एकजुट होने का प्रयास कर रहे हैं, सब एकजुट होकर भारत की आजादी के लिए लड़ने का प्रयास कर रहे हैं इन लाला हरदयाल जी के प्रयासों से। ठीक है, अच्छा काम कर रहा है गदर पार्टी, लेकिन तभी क्या हो रहा है, फर्स्ट वर्ल्ड वार चल रहा था। क्या चल रहा था? First world war. और हमने पढ़ा क्या, फर्स्ट वर्ल्ड वार के समय से ही, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के समय ही ब्रिटेन और अमेरिका क्या बन गए हैं? मित्र बन गए। क्या बन गए हैं? मित्र बन गए हैं। मित्र हमने पढ़ा ना, मित्र राष्ट्र और ध्रुवी राष्ट्र। मित्र राष्ट्र में शामिल कौन थे? अमेरिका और ब्रिटेन दोनों शामिल थे। तब ब्रिटेन के कहने पर, ब्रिटेन के कहने पर अब अमेरिका ने इस गदर पार्टी को क्या कर दिया है? अवैध घोषित कर दिया। और इस तरीके से यह पार्टी हुई है, भंग हो गई है, विलुप्त हो गई है, क्योंकि अमेरिका ने इस पार्टी को क्या कर दिया है? गैर कानूनी घोषित कर दिया है, क्योंकि ब्रिटेन ने मना किया। और ब्रिटेन और अमेरिका क्या थे? फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के समय से ही क्या बन गए हैं? दोस्त बन गए, और उनके कहने पर ही गदर पार्टी को गैर कानूनी घोषित कर दिया गया है। इस तरीके से यह पार्टी क्या हो जाएगी? विलुप्त हो जाएगी। ठीक है, खत्म होता है आपको क्या? क्रांतिकारी समूह, क्रांतिकारी आंदोलन का प्रथम चरण आपका समाप्त होता है। अब इसके बाद का कल देखेंगे। ठीक है, thank you class.